दूसरे वाले में भी सौ प्रश्न होते हैं। तो इसमें जो सौ प्रश्न हैं उसमें पचास प्रश्न जो हैं आपका सामान्य ज्ञान का जो है वो रहेगा और दूसरा जो खंड है उसमें जो है आपका हिंदी का जो है प्रश्न रहेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला जो प्रश्न आया था आपका वो पूछा गया था भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत कौन हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, राजा राम मोहन राय, बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद और लाला लाजपत राय। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो है राजा राम मोहन राय। अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, अकबरनामा के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पे जो है शेख फैजी, अलबरूनी, अबुल फजल, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है वो अबुल फजल है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई? 29 सितंबर 1922, 23 अक्टूबर 1902, 31 अक्टूबर 1920 या 20 दिसंबर 1920। तो इसका सही आंसर जो दोस्तों वो थर्ड नंबर 31 अक्टूबर 1920 को हुआ था। प्रश्न नंबर चार, एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मनीला, जिनेवा, वियना, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट नंबर यानी मनीला। प्रश्न नंबर पाँच, the servant of India society की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी या देवेंद्र नाथ टैगोर। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो होगा वो होगा Gopal Krishna Gokhale. Asian cup football 2019 किसने जीता? प्रश्न नंबर छः में दोस्तों ये पूछा गया है कतर, म्यांमार, किर्गिस्तान या भारत। तो दोस्तों एशियन कप फुटबॉल जो 2019 है वो उसको जीता था कतर ने। इसका प्रश्न नंबर ऑप्शन नंबर वन जो है आपका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सात, मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच है? भारत एवं बांग्लादेश, भारत एवं पाकिस्तान, भारत एवं म्यांमार या भारत एवं चीन। तो दोस्तों इसका प्रश्न नंबर सात का जो सही आंसर होगा वो भारत एवं चीन, ये भारत और चीन के बीच ये नाम दिया गया है। और प्रश्न नंबर आठ है, किस देश ने हिंदी को अपनी तीसरी आधिकारिक भाषा घोषित किया है? तो दोस्तों इजराइल, ईरान, संयुक्त अरब अमीरात, कतर, ये जो दोस्तों करंट से उस समय क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका सही आंसर जो था दोस्तों आ, सही आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। प्रश्न नंबर नौ, भारतीय सिनेमा के जनक कौन हैं? देविका रानी, दादा साहेब फाल्के, पृथ्वीराज, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो दोस्तों होगा भारतीय सिनेमा के जनक दादा साहेब फाल्के। प्रश्न नंबर दस, my country my life नामक पुस्तक किसने लिखी है? लाल कृष्ण आडवाणी, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या सुभाष चंद्र बोस। तो इसका सही आंसर जो होगा वो दोस्तों वो लाल कृष्ण आडवाणी जी। इन्होंने माई कंट्री माई लाइफ नामक पुस्तक लिखी है। और प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो कहाँ हुआ? नागपुर, सतारा, कलकत्ता या बम्बई? तो इसका सही आंसर जो होगा वो बम्बई में। प्रश्न नंबर बारह, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? कबड्डी, हॉकी, फुटबॉल या क्रिकेट? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा थर्ड नंबर, यानी कि फुटबॉल से संबंधित है दोस्तों। प्रश्न नंबर तेरह, ग्रेमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? पत्रकारिता, संगीत, साहित्य या विज्ञान? दोस्तों इसका सही आंसर होगा वो होगा संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न नंबर चौदह, त्रिपिटक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? तो इसके ऑप्शन में दिया हुआ है बौद्ध धर्म, शैव धर्म, हिंदू धर्म या जैन धर्म। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों बौद्ध धर्म का। प्रश्न नंबर पंद्रह, हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 किसे दिया गया? अनीस सलीम, रमाकांत शुक्ल, चित्रा मुदगल, योगेंद्र नाथ शर्मा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों चित्रा मुदगल को ये पुरस्कार दिया गया है 2018 में। प्रश्न नंबर 16, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी, जिनेवा में, ऑस्ट्रिया या न्यूयॉर्क? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा जिनेवा में। जिनेवा में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है। प्रश्न नंबर सत्रह, सांसद आदर्श ग्राम योजना किससे संबंधित है? गांव को गोद लेना एवं उसका विकास करना, संबंधित क्षेत्र से चुनाव लड़ना, ग्राम के लोगों को नौकरी देना, ग्राम की सड़कें बनवाना। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो हुआ वो है गांव को गोद लेना एवं उसका विकास करना। प्रश्न नंबर अठारह, गणतंत्र दिवस 2019 पर मुख्य अतिथि कौन थे? तो यहाँ पे सिरिल रामाफोसा, बोलन बोलसोनारो, आंग सान सू की, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये करंट से पूछा गया है। आप यदि इस साल के पेपर दे रहे हैं यानी 2020 के, तो यहाँ पे आपको ज़रूरी हो जाता है कि इस साल जो है मुख्य अतिथि कौन थे, इन सब चीज़ों को आपको थोड़ी जानकारी रखनी होगी, इसको अपडेट करना होगा जो जो प्रश्न पूछे गए थे। तो इसमें इसका सही आंसर था दोस्तों 2019 में सिरिल रामाफोसा जी ये मुख्य अतिथि थे। प्रश्न नंबर 19 जो है उसमें ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर आधारित है ये पूछा गया है। तो इसका प्रकाश का फैलाव, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक शोषण, प्रकाश का भ्रमजाल पैदा करना या प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसका जो ऑप्शन नंबर फोर है वो सही होगा, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। प्रश्न नंबर 20, सांख्य दर्शन के प्रणेता कौन थे? कणाद महर्षि, गौतम ऋषि, कपिल मुनि या महर्षि पतंजलि? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, कपिल मुनि। प्रश्न नंबर इक्कीस, ओजोन लेयर किस मंडल में पाई जाती है? ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेजोस्फीयर, थर्मोस्फीयर। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है स्ट्रेटोस्फियर, इसमें ओजोन लेयर पाई जाती है। प्रश्न नंबर 22, पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम अभिनेत्री कौन थी? नरगिस दत्त, स्मिता पाटिल, हेमा मालिनी या मीना कुमारी? तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर वन जो है वो सही होगा, नरगिस दत्त। प्रश्न नंबर तेईस, गारो हिल्स की पहाड़ियाँ किस राज्य में हैं? तो दोस्तों नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम या मेघालय में? इसका सही आंसर होगा दोस्तों मेघालय में। प्रश्न नंबर चौबीस, वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के 200 मैच खेलने वाली प्रथम महिला क्रिकेटर कौन है? वेदा कृष्णमूर्ति, अरुंधति राय, मिताली राज या राधा यादव? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मिताली राज जो है वो 200 मैच खेलने वाली प्रथम महिला क्रिकेटर हैं। प्रश्न नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन धातु के अंतर्गत है? कार्बन, पारा, गंधक या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर दो जो पारा है वो धातु के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर 26, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च, 15 अप्रैल, 11 मई या 10 जून को? दोस्तों 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर 27, नीली क्रांति किससे संबंधित है? कृषि से, दुग्ध उत्पादन, तिलहन उत्पादन या मत्स्य पालन? तो दोस्तों नीली क्रांति जो है वो मत्स्य पालन से संबंधित है। प्रश्न नंबर 28, घूमर नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान या महाराष्ट्र? तो दोस्तों घूमर नृत्य जो है वो राजस्थान का लोक नृत्य है। प्रश्न नंबर उनतीस, रिडल्स इन हिंदुज्म के लेखक कौन हैं? अरविंद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों रिडल्स इन हिंदुज्म के लिए जो लेखक हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। प्रश्न नंबर तीस, अटल बिहारी वाजपेयी के समय के रक्षा मंत्री जिनका वर्तमान में मृत्यु हो गई? जॉर्ज फर्नांडिस, जसवंत सिंह, प्रमोद महाजन, शरद पवार। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर एक जॉर्ज फर्नांडिस इसका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर इकतीस, खेलो भारत युवा खेल कार्यक्रम 2019 कहाँ आयोजित हुआ? दिल्ली, मुंबई, गुवाहाटी या पुणे? तो दोस्तों ये पुणे में हुआ था। ऑप्शन नंबर चार सही होगा। प्रश्न नंबर बत्तीस, centre for cellular and molecular biology संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों चेन्नई, मुंबई, हैदराबाद या मदुरई? तो इसका सही आंसर होगा हैदराबाद, ऑप्शन नंबर तीन। प्रश्न नंबर तैंतीस, कौन से राष्ट्र यूनेस्को से अलग हुए? ईरान एवं रूस, इजराइल एवं अमेरिका, इजराइल एवं रूस, अमेरिका और ईरान। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा इजराइल एवं अमेरिका, ऑप्शन नंबर दो। प्रश्न नंबर चौंतीस, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो सच्चिदानंद सिन्हा जी, ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने थे। प्रश्न नंबर पैंतीस, गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? जयदेव, कल्हण, भर्तृहरि या सुबंधु? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो जयदेव। प्रश्न नंबर छत्तीस, अंग्रेजों ने किसके शासनकाल में सूरत में फैक्ट्री की नींव रखी थी? शाहजहां, जहांगीर, अकबर, औरंगजेब। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो जहांगीर होगा। प्रश्न नंबर सैंतीस, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? थायराइड ग्रंथि, अग्नाशय, पीयूष ग्रंथि या अंडाशय? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पीयूष ग्रंथि। प्रश्न नंबर अड़तीस, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली, विंध्य, सतपुड़ा या हिमालय? तो ऑप्शन नंबर एक अरावली इसका सही आंसर होगा दोस्तों। प्रश्न नंबर उनतालीस, पृथ्वी की बहन किस ग्रह को कहा जाता है? बुध ग्रह, मंगल ग्रह, बृहस्पति ग्रह या शुक्र ग्रह? तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर होगा शुक्र ग्रह। प्रश्न नंबर चालीस, ब्रेग्जिट प्रक्रिया किस देश से संबंधित है? France, Europe, Britain, Brazil। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर तीन ब्रिटेन सही आंसर होगा। वायुदाब माप, प्रश्न नंबर इकतालीस, वायुदाब मापने का यंत्र कौन सा है? एनीमोमीटर, बैरोमीटर, थर्मामीटर, साइक्रोमीटर। तो इसका ऑप्शन नंबर दो बैरोमीटर सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर बयालीस, विजय हजारे ट्रॉफी 2018 किसने जीती? कर्नाटक, सौराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या गुजरात? तो दोस्तों इसका, इसका सही आंसर होगा कर्नाटक। प्रश्न नंबर तिरालीस, रामायण में कितने कांड हैं? आठ कांड, छह कांड, नौ कांड या सात कांड? तो ऑप्शन नंबर फोर सात कांड सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर चौवालीस, जब भारत आज़ाद हुआ तब गवर्नर जनरल कौन थे? Chakravarti Rajagopalachari, Lord William Bentinck, Lord Mountbatten, Warren Hastings. तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन।
प्रश्न नंबर 45, 25 जनवरी 2019 को मतदाता दिवस की थीम क्या थी? मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी समझ, कोई मतदाता छूटने न पाए, सुलभ चुनाव, युवा और भावी मतदाताओं को सशक्त बनाना। तो इसका सही आंसर दोस्तों हो जाएगा कोई मतदाता छूटने न पाए। दोस्तों आप 2020 का भी जो मतदाता दिवस की थीम है उसको ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि वो भी आपसे पूछा जा सकता है, उससे संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं। प्रश्न नंबर 46, पेनिसिलिन की खोज किसने की? Alexander Fleming, Edward Jenner, Louis Pasteur या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर 1 ये सही होगा, अलेक्जेंडर ने खोज की थी। प्रश्न नंबर 47, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? अबुल फजल, ईसरदास, अब्दुल लतीफ़ या बदायूनी, बदायूनी ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 4 बदायूनी ने की थी। और प्रश्न नंबर 48, म्यूचुअल फंड के लिए नियामक संस्था है आईपीओ, एनएसई, सेबी, केपीओ। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों सेबी, ऑप्शन नंबर। प्रश्न नंबर 49, लाल मिट्टी में लाल रंग क्यों पाया जाता है? पोटाश एवं चूना के कारण, आयरन ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण, फास्फोरस एवं नाइट्रोजन के कारण, मैंगनीज एवं सल्फर के कारण। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आयरन ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। प्रश्न नंबर 50, वह व्यक्ति जिसे दो बार नोबेल पुरस्कार मिला, जिसे जिसमें एक बार शांति के लिए मिला, तो वह दोस्तों Linus Linus Pauling, Madame Curie, Frederick Sanger, John Bardeen. इसका सही आंसर होगा दोस्तों लीनस पॉलिंग। तो दोस्तों इस तरह से आपके सामान्य ज्ञान की ये पचास क्वेश्चन थे और दूसरे खंड में आपसे हिंदी के जो है पचास प्रश्न पूछे जाते हैं और ये पूछे गए थे आपका ये जो पिछले साल का जो आप देख सकते हैं हिंदी में जो सबसे पहला प्रश्न जो पूछा गया था वो है प्रश्न नंबर इक्यावन, मृगनयनी में कौन सा समास होगा? तो दोस्तों मृगनयनी में कर्मधारय समास, अव्ययीभाव समास, केवल समास और एक द्वंद्व समास में मृगनयनी में जो समास है वो कर्मधारय समास होगा। और प्रश्न नंबर बावन, गीत गोविंद किसकी रचना है? ये जयदेव की रचना है दोस्तों। और प्रश्न नंबर तिरपन, मनोरम का संधि विच्छेद क्या है? मनो धनरम, मन धन ओरम या मन धनरम या मनो धनरम। तो इसका ऑप्शन नंबर जो तीन है वो सही आंसर होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन सही होगा, मन धन रम।
प्रश्न नंबर चौवन, इत्यादि का संधि विच्छेद क्या होगा? इत धन यादि, इति धन आदि, इति धन यादि या इत धन आदि। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों, सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, इति धन आदि। प्रश्न नंबर पचपन, हिंदी किस परिवार की भाषा है? द्रविड़ परिवार, भारोपीय परिवार, चीनी तिब्बती परिवार, सामी हामी परिवार। तो इसका ऑप्शन नंबर दो सही होगा, भारोपीय परिवार। प्रश्न नंबर छप्पन, जहाँ दोनों पद प्रधान हो वह कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास या तत्पुरुष समास? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों द्वंद्व समास। दोस्तों इस बात को ध्यान रखिएगा, जहाँ दोनों पद प्रधान हुए वहाँ द्वंद्व समास होता है। और जैसे कि माता पिता, माता पिता, भाई बहन, इस तरह से योजक चिन्ह से अक्सर जुड़े हुए शब्दों, शब्द जो होते हैं वो उनमें ये द्वंद्व समास होता है। प्रश्न नंबर संतावन, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो इसका जो है उत्साह, शोक, भय और क्रोध, इसका उत्साह सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर अंठावन, बिहारी सतसई किस भाषा में रचित है? संस्कृत, डिंगल, पिंगल या ब्रज भाषा में? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों वो ब्रज भाषा में ये रचित है। प्रश्न नंबर उनसठ, द्राक्षा शब्द का पर्यायवाची क्या है? केला, नारियल, अंगूर या अखरोट? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अंगूर। प्रश्न नंबर साठ, जिस क्रिया में कर्म की आवश्यकता न हो, सकर्मक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, एक कर्मक क्रिया या अकर्मक क्रिया। तो दोस्तों जिस क्रिया में कर्म की आवश्यकता न हो उसको अकर्मक क्रिया कहते हैं, यानी कि ऑप्शन फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकसठ, वीरता में कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या जातिवाचक संज्ञा? तो इसमें दोस्तों आपका वीरता में जो है वो भाववाचक संज्ञा है। वर्णों, प्रश्न नंबर बासठ, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? स्वर समूह, वर्णमाला, व्यंजनमाला या वाक्य? तो दोस्तों वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। प्रश्न नंबर तिरसठ, पक्षी का पर्यायवाची नहीं है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों विहंग, पखेरु, समीर और खग, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इसमें से विहंग का भी अर्थ पक्षी होता है और पखेरु का अर्थ भी पक्षी होता है, खग का अर्थ भी पक्षी होता है, लेकिन समीर का जो अर्थ है वो पक्षी नहीं होता है, इसलिए ये सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। प्रश्न नंबर चौंसठ, अरे उसने तो कमाल कर दिया, किस प्रकार का वाक्य है? विस्मय बोधक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य या इच्छावाचक वाक्य? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ये विस्मय बोधक वाक्य के अंतर्गत आएगा। प्रश्न नंबर पैंसठ, साखी शब्द का तत्सम क्या है? सखी, साक्षी, साखी और भक्षी। तो दोस्तों इसका जो तत्सम होगा यानी इसका शुद्ध रूप जो होता है संस्कृत के अंतर्गत वो साक्षी हो जाएगा। तत्सम का मतलब ही होता है दोस्तों कि जो उसका मूल रूप में यानी कि संस्कृत भाषा में ये किस रूप में ये शब्द था, तो ये साक्षी इसका सही आंसर हो जाएगा। साक्षी शब्द था संस्कृत में और हिंदी में आकर के तद्भव उसका साखी हो गया है। तो प्रश्न नंबर छियासठ, संस्कृत शब्दों से निर्मित शब्द को किस नाम से अभिहित किया जाएगा? यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत ही सामान्य सी समझने वाली चीज़ है कि संस्कृत से शब्द जो बनते हैं आ, हिंदी में उसको आ, क्या कहते हैं? तत्सम शब्द, देश शब्द, तद्भव शब्द, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो शब्द जो शब्द संस्कृत से हिंदी में बनते हैं उनको तद्भव कहते हैं, तो ये आपका सही हो जाएगा। और जो संस्कृत के शब्द हिंदी में हूबहू आ गए हैं उनको कहते हैं तत्सम शब्द। ठीक है दोस्तों, इस तरह से प्रश्न नंबर छियासठ और प्रश्न नंबर सड़सठ जो है पूछा गया है, छह वर्ण मिलकर बना है, क प्लस स से, क प्लस छ से, क प्लस श से या क प्लस च से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन जो है वो आपका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़सठ, पेड़ से फल गिरा यह कौन सा कारक है? कर्म, अपादान, संप्रदान या संबंध। दोस्तों ऑप्शन नंबर दो जो है आपादान, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनहत्तर, स्वतंत्र सत्ता न धारण करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो यहाँ पे यौगिक, योगरूढ़, रूढ़ या परतंत्र। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा, यौगिक कहते हैं। प्रश्न नंबर सत्तर, निम्नलिखित में से रवि का पर्यायवाची है, दीवा, भूपति, दिनेश, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों रवि का अर्थ जो होता है वो सूर्य होता है और सूर्य का यहाँ पे पर्यायवाची जो है वो दिनेश होगा, क्योंकि भूपति का अर्थ होता है राजा और दीवा का अर्थ होता है दिन और दिनेश का अर्थ होता है दिन का राजा। तो दिन का राजा जो है वो सूर्य ही होता है, इसलिए ये पर्यायवाची है। प्रश्न नंबर सत्तर का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर तीन यानी कि दिनेश। प्रश्न नंबर इकहत्तर, चौपाई छंद किसका भेद है? दोस्तों चौपाई छंद जो वर्णवृत्त छंद, समवृत्त छंद, मुक्तक छंद या सममात्रिक छंद। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो सममात्रिक छंद का भेद है चौपाई छंद। प्रश्न नंबर बहत्तर, निम्न में से कौन सा मात्रिक छंद नहीं है? कुंडलिया, भुजंगी, रोला और सोरठा। तो दोस्तों यहाँ पे कुंडलिया जो है ये मात्रिक छंद, भुजंगी मात्रिक छंद नहीं है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा क्योंकि रोला और सोरठा भी मात्रिक छंद हैं।
ये आपका सही है। प्रश्न नंबर तिहत्तर, किस कारक में सर्वनाम शब्द का प्रयोग नहीं होता है? संबोधन, कर्ता, कर्म या अपादान? आपादान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, संबोधन कारक में सर्वनाम शब्द का प्रयोग नहीं होता है। प्रश्न नंबर चौहत्तर, संदेशिनी मधुबन कूप भरे अपने तो पठवत, नहीं मोहन हमरे फिरे न फिरे में कौन सा अलंकार होगा? रूपक अलंकार, अन्योक्ति अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार या वक्रोक्ति अलंकार? तो दोस्तों प्रश्न नंबर चौहत्तर में जो है अतिशयोक्ति अलंकार होगा। प्रश्न नंबर पचहत्तर, जय शब्द में किस उप, उपसर्ग के प्रयोग से इसका विलोम प्राप्त होगा? तो जय का अर्थ जो दोस्तों होता है वो जीतने से होता है और यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, बी, परा, सम और पर। तो इसमें परा जोड़ने से इसका उल्टा यानी कि पराजय शब्द बनेगा और उसका अर्थ होगा हार। तो यहाँ पे परा ऑप्शन नंबर दो सही आंसर आपका होगा। प्रश्न नंबर छिहत्तर, अभिशाप का विलोम क्या होगा? आशीर्वाद, आशीष, वरदान, इनमें से कोई नहीं। तो अभिशाप का जो अभिशाप का जो विलोम होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर तीन यानी वरदान होगा। प्रश्न नंबर सतहत्तर, कोयले की दलाली में हाथ काला मुहावरे का अर्थ होगा गलत काम का गलत परिणाम, कोयले का व्यापार करना, झूठ बोलना, व्यापार में घाटा होना। तो ऑप्शन नंबर एक इसका दोस्तों सही होगा, गलत काम का गलत परिणाम होना। प्रश्न नंबर अठहत्तर, कौन से शब्द में संधि और समास दोनों हैं? गिरीश, त्रिभुज, चतुर्भुज, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पे सही है, इसमें संधि और समास दोनों है, त्रिभुज। और प्रश्न नंबर उन्यासी, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब शून्य में अलंकार है। तो दोस्तों इसमें आपका जो दिया हुआ है उत्प्रेक्षा, अनुप्रास, रूपक या श्लेष, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर यानी श्लेष अलंकार है इसमें। प्रश्न नंबर अस्सी, जेते तुम तारे तेते नभ में न तारे, इसमें अलंकार बताइए। यमक, वक्रोक्ति, अतिशयोक्ति, उपमा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा यमक अलंकार। प्रश्न नंबर इक्यासी, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी होगा स्रोत, स्रोत, स्रोत। दोस्तों इसको आपको ध्यान से इसकी शुद्ध कौन सा शुद्ध रूप से लिखा हुआ है इस ये बताना है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर दो है, ये सही से लिखा हुआ है। प्रश्न नंबर बयासी, पलंग का तत्सम रूप है पलंग, परक, पर्यंक या चतुष्पद। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो तीन है वो इसका सही आंसर है।
प्रश्न नंबर तिरासी, रे नृप बालक काल बस बोलत तोहिन, संभार में रस बताइए। तो दोस्तों इसमें जो है आपका रौद्र रस, वीर रस, करुण रस या भयानक रस में से इसमें आपका रौद्र रस है, ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसका। प्रश्न नंबर चौरासी, बिहारी द्वारा लिखी गई सतसई क्या है? प्रबंध काव्य, खंड काव्य, मुक्तक काव्य या महाकाव्य? तो दोस्तों यह एक मुक्तक मुक्तक काव्य है, ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। प्रश्न नंबर पचासी, ग्राम का सही तद्भव शब्द है शहर, गांव, सड़क या खेत? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो दो है वो आपका सही होगा, गांव। प्रश्न नंबर छियासी, गवेषणा का अर्थ क्या होगा? गोधन, प्रयास, खोज, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों गवेषणा का जो अर्थ है वो खोज होगा। प्रश्न नंबर सतासी, अधिकरण कारक की विभक्ति क्या है? रारे, से के, हे अरे या मे पर? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर आपका सही होगा, मे पर। प्रश्न नंबर अट्ठासी, निम्नलिखित में से कौन सा विराम चिन्ह नहीं है? अवतरण चिन्ह, विराम चिन्ह, अर्ध विराम चिन्ह, प्रश्न चिन्ह। तो दोस्तों यहाँ पे अवतरण चिन्ह जो है आपका विराम चिन्ह नहीं है, ये आपका ऑप्शन नंबर एक सही होगा। मतैक्य का संधि विच्छेद होगा, मत ऐक्य, मते ऐक्य, मतैक्य, मता ऐक्य। तो दोस्तों यहाँ पे इसका जो आ, सही होगा, तो दोस्तों यहाँ पे मत धन ऐक्य यानी यानी ऑप्शन नंबर एक सही होगा। प्रश्न नंबर नब्बे, जिसका मन काम में न लगे के लिए एक शब्द होगा, आलसी, इच्छाचारी, अन्यमनस्क, कामचोर। तो ऑप्शन नंबर तीन यानी अन्यमनस्क इसका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर इक्यानवे, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी है, कवयित्री, कवयित्री, कवित्री या कवियित्री। तो दोस्तों इसका जो आ, सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर दो, कवयित्री। प्रश्न नंबर बानवे, निम्न में से कौन संयुक्त स्वर है? औ, आ, ई या उ? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर एक औ सही इसका आंसर होगा। प्रश्न नंबर तिरानवे, निम्न में से क्या भिन्न है? मयंक, मृगांक, शशि, रजनी। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका सही है। प्रश्न नंबर चौरानवे, गमन का विलोम क्या होगा? तो दोस्तों निर्गमन, आगमन, परिगमन, आचमन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गमन का विलोम जो है आगमन होगा। प्रश्न नंबर पिचानवे, साकार का विलोम है आकार, विकार, साक्षात्कार या निराकार। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, निराकार। प्रश्न नंबर छियानवे, सावधानी में प्रयुक्त प्रत्यय है आनी, धानी, ई, बड़ी। तो ऑप्शन नंबर फोर ये इसमें सावधानी में जो प्रत्यय लगा है प्रयुक्त है वो ई है, यानी ऑप्शन नंबर फोर है। प्रश्न नंबर संतानवे, तीन बेर खाती है, वो तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार होगा? यमक, श्लेष, उत्प्रेक्षा या उपमा? यमक अलंकार हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक सही होगा। प्रश्न नंबर अंठानवे, गोधूम का तद्भव है, गोबर, गेहूं, दूध या गोधन? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा गेहूं। प्रश्न नंबर निन्यानवे, जानबूझकर परेशानी में पड़ना के लिए कौन सा मुहावरा होगा? तो दोस्तों जानबूझ के जो परेशानी में पड़ना, इसके लिए मुहावरा है आप बैल मुझे मार। ऑप्शन नंबर दो जो है वो सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर जो अब हंड्रेड, मुंशी प्रेमचंद को और किस नाम से जानते हैं? धनपत राय, उपन्यास सम्राट, नवाब राय, प्रेमचंद। इसलिए ऑप्शन नंबर तीन सही होगा।